दासी मंत्रा की बातों की असर रानी कईके पर हो गई और भगवान श्री राम को वनवास हो गया। की नाभी में बाण चलाया और रावन का अन्थुआ। तो आप समझी गए होगे के लोगों की बातों को सुनकर हम अच्छे या बुरे निर्णाई ले सकते हैं। तो लोगों की बातों की हमारे जीवन पर क्या असर होती हैं समझते हैं ये एपिसोड में। क्या आपने कभी ये सोचा है कि लोगों की नकारात्मक बातों की असर आपको क्यों हो रही है क्योंकि आप वैसा होने देर हैं जिस दिन पे आपने उनकी नकारात्मक बातों को स्वीकारना और सुनना बन कर दिया दीरे दीरे वो आपको सुनना बन कर देंगे मैं आपसे एक बात जानना चाहता हूँ, क्या आपका दिमाग कोई कच्रा पिटी है, कि कोई भी अपने नकारात्मक विचार उसमें फेक के चला जाएगा, नहीं न, तो आज से आपको एक चीटी की तरह वर्टाओ करना है, जैसे एक चीटी के सामने आप नमक और चीनी रखो करता है, वो आपके दिमाग में उतारना है, चल यह मैं आपको एक सिंपल से सलुएशन देता हूँ, L.M.N. L. Learn to say no, आज से आपको ध्यान रखना है, कि अगर आपके सामने कोई नेगेटिव बात करता है, तो आपको उनको बोलना है, प्लीज चेंज अ टॉपिक, for example, अगर आपको पढ़ाई करने का मन है, और आपको कोई आके बोलते हैं कि चलो PUBG खेलते हैं, या TikTok पर वीडियो बनाते हैं, तो आप उनको ना बोल सकते हैं, आप फोकस कर सकते हैं अपने सडीस पर, अगर आप बिजनसमेन हैं, आपको कोई बोलता है कि बाजार में बहुत मन्दी है तो आप उनको टापिक चेंज करने का बोल सकते हैं, पर मेरा तो अच्छा ही चल रहा है, M. Manage your incoming thoughts, मैंने आपको वीडियो 2 में वीचारों की शुरूंखला के बारें बताया था, तो अगर किसी की बातों की आपको negative impact नजर आ रही है, तो वो वीचारों को आप वहाँ से तो आपको फरक नजर आएगा, तो चलिए आज के homework पे चलते हैं, आपको आपके ecosystem का, आपके आजुबा जो जितने भी लोग हैं, उनका एक list बनाई है, उसके सामने फिल लिखिए, कि ये व्यक्ति मुझे positive impact कर रहा है या negative impact कर रहा है, इसके बात क्या करना है, मैंने आपको बत देंगे, लोगों का काम है कहना